राष्ट्रीय जनजातीय शोध संस्थान का उद्घाटन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा, जनजातीय समुदाय को सशक्त करने के लिए लगातार हो रहे हैं प्रयास, अर्जुन मुंडा भी रहे मौजूद। 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान आचार संहिता उल्लंघन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सशरीर पेशी से मिली राहत। सीएम के वकील की अर्जी को अदालत ने किया स्वीकार। राज्यपाल रमेश बैस को दी गई डीलिट की मानद उपाधि, कहा किसी की गरीबी उच्च शिक्षा हासिल करने में नहीं होगी बाधक। और राज्य भर में गर्मी का सितम जारी, लू के थपेड़ों ने लोगों को किया परेशान, अगले पाँच दिनों तक गर्मी से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं। नमस्कार, खबरें झारखंड में आपका स्वागत है। मैं हूँ रोज उरांव और अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज राष्ट्रपति भवन में विजिटर्स कॉन्फ्रेंस 2022 की मेजबानी की। राष्ट्रपति ने अनुसंधान और प्रौद्योगिकी विकास की विभिन्न श्रेणियों में विजिटर अवार्ड्स 2020 भी प्रदान किया। दो दिन के इस सम्मेलन में विभिन्न विषयों पर विचार विमर्श होगा और प्रस्तुतियाँ दी जाएगी। उच्च शिक्षण संस्थानों की अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग, शिक्षा उद्योग और नीति निर्माताओं तथा शिक्षा और अनुसंधान के बीच समन्वय जैसे विषयों पर विचार विमर्श होगा।
I was happy to see that Azadi Ka Amrit Mahotsav, commemorating the glorious history of India's freedom movement, finds a place in the opening session. Our institutions of higher learning are central to this, as our young citizens are not only the inheritors of the past, but also the ones who will be leading India into its next golden age. Institutions of higher education have a major responsibility of transforming the impressionable youth. For this, we need to address their aspirations as they are future leaders in various spheres of life.
गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान जनजातीय समुदाय के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। नई दिल्ली में भारतीय लोक प्रशासन संस्थान परिसर में नवनिर्मित राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन करते हुए उन्होंने ये बात कही। श्री शाह ने कहा कि यह संस्थान 10 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार ने जनजातीय समुदाय के विकास के लिए कई कदम उठाए हैं और यह संस्थान नीतियाँ बनाने में सरकार की मदद करेगा।
त्योहारों को एक अलग स्वरूप से आधुनिक स्वरूप देकर इसकी मूल भावनाओं को संजोए रखते हुए लोकप्रिय बनाना, उसको टूरिज्म के उपयोग में लाना, इसका भी आयोजन करेगा। पारंपरिक कानून पर डॉक्यूमेंटेशन और रिसर्च का कार्य करेगा। मोदी जी ने जो कल्पना करी है जनजातीय संग्रहालयों की, इसमें क्या विविधता हो सकती है, इसका रखरखाव, इसका मेंटेनेंस, इस पर भी काम करेगा। और सभी नीतियों के बारे में राज्य सरकारों के साथ समन्वय का काम भी यही अनुसंधान केंद्र करेगा। एक दृष्टि से समग्र जनजातीय समाज के विकास का खाका खींचने का काम ये अनुसंधान केंद्र करने वाला है।
इस दौरान जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि इस संस्थान से जनजातीय विकास में एक नया अध्याय शुरू होगा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आठ साल बेमिसाल रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि जनजातीय क्षेत्र के विकास के लिए केंद्र सरकार लगातार तत्पर है। उन्होंने कहा कि जनजातीय समुदाय के उत्थान के लिए जो भी करने की जरूरत होगी, केंद्र सरकार उसे लेकर आगे बढ़ रही है।
माननीय गृह मंत्री जी का और इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी का, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी का, कि जिस बात का उल्लेख माननीय किरण रिजिजू जी ने किया कि देश के उन इलाकों में रहने वाले, उन क्षेत्रों में रहने वाले जनजाति समाज संपूर्ण रूप से विकास के इस यात्रा में आगे नहीं बढ़ते हैं, तब तक हमारा भारत का जो सपना है, जन जन का सपना है, वो पूरा नहीं हो सकेगा।
झारखंड समेत देश भर में पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमण का दायरा बढ़ता जा रहा है। देश में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के 3,714 नए संक्रमितों की पहचान की गई, जबकि इस अवधि में 2,513 संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में कोविड के 26,913 मामले सक्रिय हैं। इधर राज्य में भी कोरोना संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या उनचास तक पहुंच गई है। ऐसे में लोगों को एक बार फिर कोरोना दिशा निर्देशों के पालन की आवश्यकता है। देश में कोरोना को शिकस्त देने में टीकाकरण अभियान भी बेहद कारगर सिद्ध हुआ है और अब तक एक अरब चौरानबे करोड़ सत्ताईस लाख सोलह हजार से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। अब भी जिन लोगों का टीकाकरण नहीं हो सका है उनके लिए घर घर दस्तक अभियान 2.0 चलाया जा रहा है। साथ ही साथ कई महत्वपूर्ण स्थानों पर बूस्टर डोज के साथ ही सामान्य टीकाकरण का कार्य भी किया जा रहा है।
आचार संहिता उल्लंघन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सशरीर उपस्थित होने से राहत मिल गई है। लगभग तीन साल पहले दर्ज हुए इस मामले में सोरेन के अधिवक्ता ने आज रांची सिविल कोर्ट में अपना पक्ष रखा। मामले की सुनवाई एमपी एमएलए की विशेष अदालत में हुई, जहां जज अनामिका किस्कू मामले की सुनवाई कर रही थी। सशरीर उपस्थिति से राहत के लिए हेमंत सोरेन के वकील ने कोर्ट के समक्ष याचिका दाखिल की थी, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया है। अब सोरेन की ओर से मामले में जवाब दाखिल किया जाएगा। 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में मतदान के दिन 6 मई को हेमंत सोरेन पत्नी कल्पना सोरेन के साथ मतदान करने गए थे। उस दौरान उनके गले में झारखंड मुक्ति मोर्चा के निशान वाला कपड़ा लटका हुआ था। इस मामले में कार्यपालक दंडाधिकारी ने अरगोड़ा थाना में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा के तहत नामजद प्राथमिकी दर्ज करवाई थी। गुमला में कल आयोजित होने वाले दक्षिणी छोटानागपुर प्रमंडल स्तरीय सर्वजन पेंशन वितरण योजना सह जागरूकता कार्यक्रम की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। उपायुक्त सुशांत गौरव और पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम वकरीब ने संयुक्त रूप से इस आशय की जानकारी दी। उपायुक्त ने बताया कि कार्यक्रम के मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन होंगे, जबकि विशिष्ट अतिथि के रूप में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, महिला बाल विकास एवं समाज कल्याण मंत्री जोबा मांझी उपस्थित रहेंगी। कार्यक्रम में सिमडेगा, खूंटी, रांची, गुमला और लोहरदगा जिले के लाभार्थियों को बुलाया गया है।
पर शुभारंभ कार्यक्रम है, जिसके तहत सर्वजन पेंशन योजना का जो है उसका शुभारंभ एक विशेष अभियान का किया जा रहा है, जिसके माध्यम से जो भी छूटे हुए व्यक्ति हैं उसकी एक योजनाबद्ध तरीके से हम लोग सभी को चिन्हित करते हुए अतिशीघ्र तुरंत ही हम उन लोग को पेंशन पत्र जो है वो निर्गत करेंगे और इसकी कल शुरुआत रहेगी। प्लस जो पुराने समय में भी जो हम लोगों ने हाथों हाथ सरकार आपके द्वार के समय हम लोगों ने जो निर्गत किया है उसका भी सांकेतिक रूप से हम लोग।
किए गए हैं।
कल माननीय मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम है, हम लोग पूरी तरह अलर्ट है, सुरक्षा का बहुत बढ़िया इंतजाम कर रखे हैं और हम चाहते हैं कि पब्लिक यहाँ है किसी तरह का असहजता महसूस नहीं करे। ट्रैफिक का हम लोग बढ़िया प्लान तैयार किए हैं जिसमें किसी भी ट्रैफिक में किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और हम लोग यहाँ पे सभी जितने हाई राइज बिल्डिंग है उनको भी सेंसस कर लिए हैं, उनकी भी चेकिंग की जा रही है। पार्किंग का बढ़िया इंतजाम है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा है कि विकसित भारत का सपना तभी साकार होगा जब इसके नागरिक स्वस्थ होंगे। आज नई दिल्ली में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस समारोह को संबोधित करते हुए डॉक्टर मांडविया ने कहा कि स्वस्थ नागरिक एक बेहतर समाज का निर्माण करते हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने देश भर में किफायती स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराई हैं। इस अवसर पर डॉक्टर मांडविया ने आयुर्वेद आहार का लोगो भी जारी किया। लोगों को खाद्य वस्तुओं के बारे में जागरूक करने और खाद्य पदार्थों से जुड़ी विभिन्न जानकारियां देने के लिए खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष का विषय है सुरक्षित खाद्य, बेहतर स्वास्थ्य।
समृद्ध होना है, आगे बढ़ना है, तो उसके बेज में देश के नागरिक स्वस्थ हो, ये बहुत आवश्यक होता है। देश के नागरिक स्वस्थ नहीं होते तो आप विकसित भारत का सपना को पूरा नहीं कर पाएँगे। स्वस्थ नागरिक स्वस्थ समाज का निर्माण करता है, स्वस्थ समाज तंदुरुस्त राष्ट्र का निर्माण करता है और तंदुरुस्त राष्ट्र ही आगे बढ़ सकता है, अपना गोल को अचीव कर सकता है।
रांची सांसद संजय सेठ ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर रांची के जगन्नाथपुर मेले के आयोजन की अनुमति देने का आग्रह किया है। श्री सेठ ने देवघर स्थित श्रावणी मेले की अनुमति देने के लिए मुख्यमंत्री को धन्यवाद भी दिया है। उन्होंने अपने पत्र में लिखा है कि रांची स्थित जगन्नाथपुर मेले से लाखों लोगों की भावनाएँ जुड़ी हुई हैं। जामताड़ा जिले में अवैध बालू उत्खनन के खिलाफ जिला प्रशासन की ओर से लगातार कार्रवाई की जा रही है। इस सिलसिले में बिंदापाथर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अवैध बालू से लदे 18 ट्रैक्टरों को जब्त किया है। प्रशासन की ओर से अन्य स्थानों पर भी बालू माफियाओं के खिलाफ छापेमारी की जा रही है।
बालू का जो है उत्खनन किया जा रहा था, उस पर जो है बिंदापाथर थाना के और मीरगंज थाना के सहयोग से जो है गाड़ियाँ जो है पकड़ी गई है।
जल्दी मिल लो।
इसकी जो है थाना को सपोर्ट करने के।
हाँ?
राज्यपाल रमेश बैस को झुंझुनू के जगदीश प्रसाद झावरमल टिबड़ेवाल विश्वविद्यालय की ओर से राजभवन रांची में आयोजित विशेष दीक्षांत समारोह में डीलिट की मानद उपाधि प्रदान की गई। इस अवसर पर श्री बैस ने कहा कि किसी की गरीबी उच्च शिक्षा हासिल करने में बाधक नहीं होगी। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि यह विश्वविद्यालय अपनी उपलब्धियों से अन्य शिक्षण संस्थानों के लिए प्रेरणा का कार्य करेगा। राज्यसभा की जिन संतावन सीटों पर चुनाव प्रस्तावित थे, उनमें से 41 सीटों पर निर्विरोध निर्वाचन हो गया है। 15 में से 11 राज्यों में सांसद निर्विरोध चुन लिए गए हैं। इनमें से झारखंड के जिन दो सीटों पर चुनाव हो रहा था, उसके उम्मीदवार भी निर्विरोध निर्वाचित घोषित किए जा चुके हैं। भाजपा के आदित्य साहू और झामुमो की महुआ मांझी निर्वाचित हुई हैं। दूसरी से सीटों पर अब 10 जून को चुनाव होगा।
निर्विरोध निर्वाचन हो गया। पंद्रह में से ग्यारह राज्यों में सांसद निर्विरोध चुन लिए गए। अब 10 जून को महाराष्ट्र की छह सीटों, राजस्थान और कर्नाटक की चार चार और हरियाणा की दो सीटों पर मतदान होगा।
उसी दिन राज्यसभा चुनाव के परिणाम भी घोषित कर दिए जाएँगे। इन चार राज्यों में राज्यसभा के लिए लड़ाई इतनी आसान नहीं है। भाजपा हो या कांग्रेस या फिर शिवसेना एनसीपी या जेडीएस, सबको क्रॉस वोटिंग और हॉर्स ट्रेडिंग का डर सता रहा है।
मांडर विधानसभा उपचुनाव के लिए आज नामांकन पत्रों की जाँच की गई। जाँच के दौरान चार प्रत्याशियों का नामांकन पत्र रद्द कर दिया गया। जाँच उपरांत पंद्रह प्रत्याशियों का नामांकन स्वीकृत किया गया, जिनमें भाजपा की गंगोत्री कुजूर और महागठबंधन के प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की शामिल हैं। चुनाव आयोग की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार 9 जून तक प्रत्याशी नाम वापस ले सकेंगे। 23 जून को मतदान होगा, जबकि 26 जून को वोटों की गिनती की जाएगी। राजधानी रांची के डेली मार्केट थाना स्थित ओसीसी कंपाउंड के समीप अज्ञात अपराधियों ने एक जेवर व्यवसायी को गोली मारकर घायल कर दिया। घायल व्यवसायी को गंभीर स्थिति में बेहतर इलाज के लिए रिम्स में भर्ती कराया गया है। घटना के बाद संबंधित थाना की पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर आसपास में लगे सीसीटीवी की मदद से अपराधियों की पहचान करने में जुट गई है। कृषि एवं पशुपालन विभाग के सचिव अबुबकर सिद्दीकी ने कहा है कि कृषि वैज्ञानिकों के शोध के माध्यम से कम लागत और बेहतर तकनीक के बल पर अच्छी उपज हो रही है। श्री सिद्दीकी आज बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के सभागार में बयालीसवें खरीफ रिसर्च काउंसिल के उद्घाटन समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि विगत दो वर्षों में कृषि वैज्ञानिकों ने 22 से अधिक फसल की किस्मों को विकसित किया है, जो सराहनीय कदम है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गृह, शिक्षा और वन पर्यावरण विभाग में रिक्त पड़े साढ़े पचपन हजार से अधिक पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया है। श्री सोरेन आज रांची स्थित झारखंड मंत्रालय में विभागीय पदाधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने गृह विभाग के तेरह हजार चार सौ तिहत्तर, स्कूली शिक्षा विभाग में अड़तीस हजार और वन विभाग में विभिन्न श्रेणियों के रिक्त पड़े चार हजार इक्यावन पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि रिक्त पदों पर शीघ्र भर्ती राज्य सरकार की प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री ने विभागीय अधिकारियों को नियमावली में विसंगतियों को दूर कर अधियाचना जल्द भेजने का निर्देश दिया। भारतीय जनता पार्टी की झारखंड प्रदेश इकाई ने कहा है कि प्रत्येक दल को यह अधिकार है कि वह अपनी उपलब्धि और भावी योजनाओं का प्रचार प्रसार करे। आज रांची स्थित भाजपा के प्रदेश मुख्यालय में पत्रकारों से बातचीत में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि जिस तरह उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष के कार्यक्रम को लेकर झामुमो और कांग्रेस के नेताओं ने निर्वाचन आयोग से शिकायत की है, उससे यह प्रतीत होता है कि उन्हें आदर्श चुनाव आचार संहिता की कोई जानकारी ही नहीं है।
जरूर पढ़ लिख कर लिखने के भी उनके स्वभाव में होना चाहिए। उनको भी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की जानकारी होनी चाहिए। अगर नहीं जानकारी है तो हमसे बात कर ले, नहीं जानकारी है तो भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता से बात कर लेते। लेकिन कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता को हो क्या गया है? उनके मंत्री और मुख्यमंत्री फाइल में गलत साइन कर रहे, जिसके चलते भ्रष्टाचार बढ़ रहा है।
और अब कुछ खबर राज्य के विभिन्न जिलों से।
रांची जिले के नामकुम थाना क्षेत्र के केतारी बगान स्थित एक टाइल्स प्रतिष्ठान के संचालक गणेश कुमार से पीएलएफआई के एरिया कमांडर श्याम टाइगर के नाम से पर्चा भेजकर रंगदारी मांगी है। इसे लेकर व्यवसायी ने नामकुम थाना क्षेत्र में मामला दर्ज कराया है। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है। कोडरमा जिले के मरकच्चो प्रखंड के नवलसाही और चंदवारा थाना क्षेत्र में अवैध रूप से संचालित क्रशर यूनिट को ध्वस्त कर दिया गया। जिला खनन टास्क फोर्स की बैठक के लिए निर्णय के बाद अब तक नक्सलशाही थाना क्षेत्र के पूर्णानगर स्थित खटोलिया क्रशर मंडी में 40 क्रशर यूनिट को जेसीबी मशीन की मदद से ध्वस्त किया गया। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा प्रखंड के बांदासोई में डायरिया के चपेट में आने से तीन लोगों के मौत के बाद मेडिकल टीम द्वारा गांव में ही कैंप किया गया है। चिकित्सा पदाधिकारी और पारा मेडिकल कर्मियों की देखरेख में डायरिया से आक्रांत लोगों का इलाज चल रहा है। पूर्वी सिंहभूम जिले के बिरसानगर थाना क्षेत्र में एक कंपनी के नाम पर ठगी करने वाले आनंद राव को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। जिले के वरीय पुलिस अधीक्षक एम तमिलवानन ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी की निशानदेही पर करीब एक करोड़ उनचास लाख रुपए जब्त किए गए हैं। खूंटी जिले के कर्रा थाना क्षेत्र के सुनगी आमझरिया टोंगरी में लकड़ी चुनने गए एक वृद्ध को जंगली हाथी ने घायल कर दिया। जानकारी के अनुसार तोरपा थाना क्षेत्र के ओकड़ा गांव निवासी उनसठ वर्षीय भुवनेश्वर महतो लकड़ी चुनने जंगल की ओर गए थे, तभी एक जंगली हाथी सामने आ गया और वृद्ध को पैरों से जोरदार ठोकर मारी, जिससे वह बुरी तरह घायल हो गए। टाटा स्टील के एमडी टीवी नरेंद्र ने कोल्हान प्रमंडल के व्यवसायियों के साथ महत्वपूर्ण बैठक की। मौके पर हवाई सेवा शुरू करने में आ रही बाधाओं पर चर्चा की गई और इसके निदान की दिशा में आवश्यक कार्रवाई करने की बात कही गई। राजधानी रांची के चुटिया थाना क्षेत्र में एक सेवानिवृत्त पुलिस अधिकारी ए के धान की पत्नी निरोला नारायणी धान ने आत्महत्या कर ली। मृतका पेशे से डॉक्टर थीं। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और मामले की तफ्तीश जारी है। रांची के खेलगांव में खेले गए राज्य कराटे प्रतियोगिता में खूंटी के खिलाड़ियों ने अपने पिछले प्रदर्शन को दोहराते हुए इक्कीस स्वर्ण, चौदह रजत और आठ कांस्य पदक सहित कुल तैंतालीस पदक हासिल कर लिए हैं। प्रतियोगिता में जिले के तीस खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था।
राज्य के कुछ जिलों दुमका, गोड्डा, जामताड़ा में छिटपुट बारिश हुई है, जिससे लू की तपिश से थोड़ी राहत मिली है। हालाँकि मौसम विज्ञान केंद्र ने कहा है कि अगले पाँच दिनों तक गर्मी से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। मौसम विज्ञान केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में यह भी कहा है कि राज्य के कुछ इलाकों में तेज हवा के साथ बारिश भी हो सकती है। विभाग के अनुसार 10 से 15 जून के बीच झारखंड में धनबाद के रास्ते मानसून प्रवेश कर सकता है। इससे पहले प्री मानसून की बारिश हो सकती है। हरियाणा के पंचकुला में चल रहे खेलो इंडिया यूथ गेम्स में आज भी झारखंड के खिलाड़ियों ने अपना दमखम दिखाया। झारखंड के सदानंद कुमार ने दस दशमलव छह तीन सेकंड के साथ बालकों के 100 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता। सदानंद कुमार ने पुराने राष्ट्रीय रिकॉर्ड दस दशमलव छह पाँच को भी तोड़ दिया। उधर हॉकी में बालिका टीम के बाद बालकों की टीम ने भी अपना तीसरा मैच जीत लिया है और सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। हॉकी झारखंड ने हॉकी चंडीगढ़ को दो के मुकाबले पाँच गोल से पराजित किया। उधर कबड्डी में भी बड़ा उलटफेर देखने को मिला, जहाँ लड़कों के फाइनल मुकाबले में हिमाचल प्रदेश ने हरियाणा को एक रोमांचक मुकाबले में हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम किया। वहीं वॉलीबॉल प्रतियोगिता में मेजबान हरियाणा को तमिलनाडु की टीम ने तीन एक से मात देकर स्वर्ण पर अपना कब्जा जमाया।
पंचकूला के ताऊ देवीलाल स्टेडियम में एथलेटिक्स ट्रैक पर दौड़ती और अपनी फिटनेस पर जबरदस्त रूप से काम कर रही ये हैं पुणे की एथलीट अवंतिका नाराले, जो कि 200 मीटर में कामयाबी की कई कड़ियों को अपने करियर के साथ जोड़े हुई हैं। 2017 में एथलेटिक्स के खेल में कदम रखने वाली अवंतिका पहली बार तब सुर्खियों में आई थी जब उन्होंने साल 2018 में दूती चंद के 200 मीटर जूनियर राष्ट्रीय रिकॉर्ड को तोड़ा था। अवंतिका के लिए खेलो इंडिया का प्लेटफॉर्म नया नहीं है। वो 2019 में पुणे में आयोजित हुए खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हिस्सा ले चुकी हैं और पूर्व में दर्ज अपनी उपलब्धियों को गर्व के साथ सामने रखती हैं।
मुझे अभी जो प्लेटफॉर्म मिला है वो सबसे ज़्यादा अच्छा प्लेटफॉर्म इधर ही से मिला है। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन के खेलो इंडिया के जो है उन लोगों ने बहुत सारा अच्छा ऑर्गेनाइजेशन किया है, उसलिए मतलब उनके लिए हमें सब पता चला कि एथलेटिक्स क्या होता है और सपोर्ट सिस्टम भी बहुत उनके अच्छे है। मैंने अभी जो यूनिवर्सिटी बैंगलोर में खेला था उन उसमें मुझे दुती चंद जो हमारी ओलंपिक एथलीट है इंडिया की, उसके साथ मैंने मैं भागी थी, तो मुझे बहुत सारा चेंज भी उस मतलब कुछ ऐसे थिंकिंग है जो मुझे सीखने के लिए भी मिला है उनके साथ।
हालाँकि।
सिमडेगा जिले में हॉकी खिलाड़ियों के चयन के लिए 8 जून से 12 जून तक जिला स्तरीय अभियान की शुरुआत की गई है। सिमडेगा जिला हॉकी संघ की ओर से प्रतिभावान हॉकी खिलाड़ियों के चयन के लिए 8 जून को कुरडेग, 10 जून जामपानी, 11 जून को रंगारी और 12 जून को सिमडेगा में ट्रायल किया जाएगा। पिछले तीन वर्षों में ट्रायल के माध्यम से 23 खिलाड़ियों का चयन अब तक हो चुका है। चयनित खिलाड़ियों को आवासीय प्रशिक्षण दिया जाएगा। बेल्जियम और नीदरलैंड में आयोजित फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी की लीग प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए राज्य की तीन बेटियाँ निक्की प्रधान, सलीमा टेटे और संगीता कुमारी भारतीय महिला हॉकी टीम के साथ आज बेल्जियम के लिए रवाना हुई। 27 जून तक बेल्जियम और नीदरलैंड में चलने वाली प्रतियोगिता में भारतीय महिला हॉकी टीम कुल छह मैच खेलेगी। एनसीसी झारखंड 45 बटालियन की ओर से कोडरमा में स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है और बरसात से पहले जिले के नदी तालाबों की साफ सफाई की जा रही है।
स्वच्छता अभियान के तहत 45 बटालियन के कैडेटों ने चाराडी तालाब की साफ सफाई की और वहाँ फैली गंदगी को साफ किया। तालाब किनारे फैले कचड़े को उठाकर कैडेटों ने उसका निस्तारण भी किया। कैडेटों का मानना है कि स्वच्छता मानव जीवन के लिए बहुत ही जरूरी है, क्योंकि स्वच्छता के कारण बीमारियों से दूर रहा जा सकता है।
सारा गंदा था, इसलिए सर हम लोग को लेकर आए हैं। तो जो हम लोग से बन पा रहा है वो हम लोग कर रहे हैं। सर हम लोग चाहते हैं पूरे अच्छे से फ्रेश हो जाए ताकि कोई भी आदमी आए तो यहाँ पे आराम से अपना काम भी कर सके।
इस दौरान एनसीसी के बॉयज और गर्ल्स कैडेट ने तालाब में पानी में फैले गंदगी को भी साफ किया। कैडेटों ने बताया कि नदी तालाब के किनारे काफी गंदगी फैली है और यहाँ भी तालाब की सीढ़ियों पर कचरा जमा है, जिसे वे लोग हटाकर इस पूरे परिसर को स्वच्छ बनाने में जुटे हैं।
पर प्लेस इतना गंदा है कि उनको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है इतने गंदे पानी में नहाने के कारण। तो हम लोग बस यहाँ से गंदगी मैक्सिमम अमाउंट में हटाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो लोग यहाँ आते हैं उनको कम से कम परेशानी हो।
तो आप जितना आसपास हम लोग जितना सफाई रखेंगे उतना हम लोग बीमारी से मतलब दूर रहेंगे। और डॉक्टर पास जाने के लिए मतलब जितना आसपास सफाई रख सकते हैं, जितना कुछ सफाई के लिए वो हमारे लिए पर्यावरण के लिए बहुत अच्छा है।
साफ सफाई के साथ कैडेटों ने आम लोगों से भी स्वच्छता बनाए रखने की अपील की और कहा कि जिस परिसर को लोग इस्तेमाल करते हैं वहाँ कचरा न फैलाएँ ताकि दूसरे लोगों को भी लाभ मिले। कोडरमा से गजेंद्र बिहारी की रिपोर्ट।
जामताड़ा जिले के कुंडहित प्रखंड स्थित भागवत झा आजाद इंटर महाविद्यालय में स्थापित सोलर प्लांट के खराब होने से छात्र छात्राओं एवं परिसर में रहने वाले शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मचारियों के बीच पेयजल संकट उत्पन्न हो गया है। पिछले दिनों तेज आंधी के कारण सोलर प्लेट के क्षतिग्रस्त होने से पेयजल समस्या उत्पन्न हुई है। महाविद्यालय के प्राचार्य ने बताया कि इन दिनों महाविद्यालय में पेयजल संकट गहरा गया है।
हमारे यहाँ पर जो सोलर प्लांट लगा हुआ था पानी के टंकी में, वो आंधी आने से खराब हो गया है, जिसके कारण हमारा कल में नाली कल में पानी नहीं आ रहा है।
पानी पीने में छात्र छात्रा को बहुत कठिनाई हो रहा है।
चापाकल भी खराब हो गई है। हम लोग बहुत परेशानी हो रही है पानी की वजह से।
विभाग को सूचित किया गया, लेकिन वो कोई कार्रवाई नहीं की। यह।
और योग स्रोत में आचार्य प्रतिष्ठा से जानते हैं आँखों की समस्याएँ दूर करने के लिए कुछ सरल योगासनों के बारे में।
नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। आँखें मन का दर्पण है और आँखों के बिना जीवन अधूरा है। ऐसे में हमारी आँखों का अस्वस्थ होना सबसे स्वाभाविक बात है और यही कारण है कि हमें आसपास सबसे अधिक आँखों की समस्याएँ आजकल मिलने लगी हैं। अगर आप अपनी आँखों को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आज का एपिसोड निश्चित रूप से आपके लिए है। आज मैं आपको बताऊँगी ऐसे बहुत सुगम से अभ्यास जो आपकी आँखों को पूरी तरह से स्वस्थ रखने में बहुत बहुत लाभकारी हैं। हम सीखेंगे त्राटक की क्रियाएँ। त्राटक का अभ्यास स्थिर पोस्चर में बैठ करके करें। अगर जमीन पर नहीं बैठ सकते तो कुर्सी पर करें। और जब भी त्राटक का अभ्यास करें तो ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा हवा नहीं होनी चाहिए, धूल धक्कड़ नहीं होनी चाहिए। और ये भी ध्यान रखें कि लाइट सामने से नहीं पड़नी चाहिए, पीछे से पड़नी चाहिए। कमर को सीधी करके बैठेंगे, राइट हैंड को सामने फैलाना और अपने राइट हैंड के अंगूठे के नाखून के चमकते हुए भाग को देखना। आँखों को स्थिर रखते हुए राइट हैंड को राइट साइड ले जाना और अपनी आई बॉल्स को भी उसके साथ ही ले जाना। अपनी गर्दन को सीधा रखेंगे, गर्दन टर्न नहीं करेगी। जहाँ तक आपका अंगूठा विजिबल है वहाँ तक ले जाना और फिर वापस ले आना। आँखें बंद करके हाथों की स्थिति बदल लेंगे। अब अंगूठे को बाईं तरफ ले जाना, वापस लाना, आँखों को बंद कर लेना। ऐसा आप चार बार दोनों तरफ से करेंगे। दूसरे स्टेप में अपने अंगूठे को जितना हो सके आँखों के नजदीक लाना। कोई चीज बहुत दूर होती है तो भी नहीं दिखती, बहुत नजदीक होती है तो भी नहीं दिखती, इसलिए जहाँ पर ये क्लियरली विजिबल है वहाँ पर रोक कर रखना और फिर धीरे धीरे दूर ले जाना। बाएँ हाथ से इसे दोहराना। दोनों हाथों से चार चार बार इस सेकंड स्टेप को करना और फिर हम थर्ड स्टेप की तरफ आते हैं। तीसरे स्टेप में अपनी आई बॉल्स को नासाग्र पर ले आना, टिप ऑफ the nose पर ले आना और यहाँ से बड़ा चक्राकार मूवमेंट देना।
बाईं ओर नीचे, बाईं ओर साइड, बाईं ओर ऊपर, बिल्कुल ऊपर, दाईं ओर ऊपर, दाईं ओर साइड, दाईं ओर नीचे, फिर से नासाग्र पर और आँखें बंद कर देना। ये हमने क्लॉकवाइज मूवमेंट किया, अब हम एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करेंगे। टिप ऑफ द नोज, दाईं ओर नीचे, दाईं ओर साइड, दाईं ओर ऊपर, बिल्कुल ऊपर।
और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राष्ट्रीय जनजातीय शोध संस्थान का उद्घाटन, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा, जनजातीय समुदाय को सशक्त करने के लिए लगातार हो रहे हैं प्रयास, अर्जुन मुंडा भी रहे मौजूद। 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान आचार संहिता उल्लंघन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सशरीर पेशी से मिली राहत, सीएम के वकील की अर्जी को अदालत ने किया स्वीकार। राज्यपाल रमेश बैस को दी गई डीलिट की मानद उपाधि, कहा किसी की गरीबी उच्च शिक्षा हासिल करने में नहीं होगी बाधक। और राज्य भर में गर्मी का सितम जारी, लू के थपेड़ों ने लोगों को किया परेशान, अगले पाँच दिनों तक गर्मी से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं।